जय जय मात्रा दिमित्रो आपका स्वागत है एक मात्र ऐसे चैनल जहां पे तंत्र, मंत्र, क्रिया, योग और योगी क्रियाओं का उन सभी ज्ञान को आपको दिया जाता है जिससे कि आप जीवन की समस्याओं को दूर कर सके और वह भी पूर्ण रुप से प्राकृतिक और वह भी अध्यात्मिक क्रिपा से तो आज मैं आपको एक सक्ति साली प्रयोग बताऊंगा जो कि अगोरी सादू का दिया हुआ सिद्ध प्रयोग है लेकिन इसके लिए कुछ नियम है कुछ मात्र पूर्ण चीजें हैं जिसके तहत होके अर्थात इस नियम के अधिन होकर तो यहां आपके लिए पूर्ण रुप से फली भूत होगा और यहां क्रिया जो है ऐसा है जिसे आप प्रयोग करके देखेंगे तो परणाम खुदब खुद आपको दिखेंगे क्योंकि प्रमारित प्रयोग है सफल कई बार प्रयोग किया जा चुका है सबसे पहले तो याद रखिएगा आपको सिर्फ एक ही व्यक्ति के उपर इसे करना है ओभी जिससे कि आपका बहुत ज़्यादा लगाओ है प्रेम है जिससे आप किसी भी कीमत में खोना नहीं चाहते हैं या फिर जिससे हर हाल में पाना चाहते हैं तब कि स्थिति में इसे करे और एक ही व्यक्ति के उपर लागू होगा बार बार कताई काम नहीं करेगा करना क्या है नियम क्या है इसे ध्यान से सुनिए इस विधी को आप सनिवार के दिन ही प्रयोक कर सकते हैं और जैसा कि आपको पढ़ने सी समझ में आ गया होगा कुछ ऐसे पल होते हैं जिस पल में व्यक्ति जो है आनंद की अवस्था में होता है जैसे कि अगर आप यूरीन करते हैं उस समय आपकी जो इस्थिती है जो मानसिक इस्थिती है जो आपकी सेल्स की जो आपकी सरीर की इस्थिती है वो आटोमेटिक अर्था स्वताह मोड में एक आनन्द की स्थिती में पहुँच जाता है और उसे आप अनुभाव करते भी हैं लेकिन अचेता नवास्ता में करते हैं तो आपको इस स्थिती में जब आप यूरीन करें उस समय आपको इस मंत्र को बोलना है मंत्र को जब तक आप यूरीन करते रहेंगे तब तक बोलना है दुसरी बात मंत्र को याद करके रखना है मुखागर करके रखना है और मंत्र बोलने के लिए एक नियम ध्यान रखिएगा जब आप इसे जाप करें मन में ही जाप करें और आखे बंद करके उपर की ओर आखे बंद करके जाब कर रहा है और जब मंत्र जाब कर ले अर्थात जब आपका समय है वह खतम हो जाए यूरीन का समय तो उसके बाद जब आखे खोले तो सबसे पहले उपर की ओर देखते हुए खोले ना कि नीचे के ओर या फिर इदर ओदर, उपर के ओर देखते हुए खोले, और जिस मंतर का आपने जाब किया है, जिस व्यक्ति को ध्यान में रख कर, तो उपर धन्यवाद देते हुए कि वह व्यक्ति मुझे मिल गया, मिल जाए, इस कृपा को बनाए रखने के लिए जो आपकी भाव की इस्थिति है, वह खुद वह खुद उस व्यक्ति को इतना बेचान कर देगा, मंतर की सक्ति के साथ मिल के, कि वह व्यक्ति नजदिक है, तो आपके पास आई जाएगा, दूर है, तो किसी न किसी तरह के आपको वह संपर्क जरूर करेगी, और खुद से आप से संपर्क करेगी, तो वह सक्ति साली मंतर है, ओम, क्लीम, एम, शौम, हरीम, ग्लॉम, जगन, मोहिनी, मदोन, मादिनी, क्लीम, एही, एही, क्लीम, क्लीम, अमुकी, सम्मोह, सम्मोह, हुम, फट, मंतर को अच्छे से आद कर लिजे, और अगर समझ में नहीं किसी भी तर से तो नंबर पर वाट्सअप मेसेज कर सकते हैं, जय जय माता दिमत्रूप